Shram suvidha portal registration. तो shram suvidha portal में आप कैसे registration कर सकते हैं? bharat sarkar अपने नागरिकों को सुविधा प्रदान करने के लिए कई सुविधाएं online जारी कर रही है। सरकार ने shram suvidha portal के नाम से एक ऐसी सुविधा शुरू की है जिसके तहत देश के सभी श्रमिक, majdur और vevsai आवेदन करने लाभ उठा सकते हैं। इस portal के लॉन्च के साथ सभी व्यक्तियों को भारत परिसर में एक व्यावसायिक गतिविधि करने के लिए निश्चित सहायता प्रदान की जाएगी। Benefits and features of Shram Suvidha portal. इसके benefits और फीचर्स क्या क्या हैं? पहला है, यह portal एक ऐसा मंच है जिस पर श्रमिक अपनी शिकायत दर्ज करा सकते हैं और निवारण प्राप्त कर सकते हैं। दूसरा है, इस portal के माध्यम से श्रमिक पहचान संख्या भी जारी की जाती है। company और कर्मचारी दोनों इस portal पर पंजीकरण करा सकते हैं। तीसरा है lcl मतलब less than container load, dgms directorate general of mines, epfo और EPIES employee state insurance corporation जैसे portal के माध्यम से अन्य सुविधाएं भी उपलब्ध है। तो आपको इसमें registration करने के लिए इसका official website पे आ जाना होगा, shram suvidha dot G O V dot in. इसके official website पे आने के बाद आपका ऐसा home page खुल जाएगा। home page खुलने के बाद आपको यहाँ राइट साइड में यहाँ यूज़र आईडी पासवर्ड लिखा हुआ दिख रहा है। अगर आप लॉगिन करना चाहते हैं तो यूज़र आईडी और यहाँ पासवर्ड और वेरिफिकेशन कोड को यहाँ भर के सबमिट पे क्लिक कर दीजिए, तो यहाँ से आप लॉगिन कर सकते हैं। और अगर आपको registration करना है न्यू, तो आपको create a shram suvidha portal account यहाँ लिखा हुआ दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपका नेक्स्ट पेज खुलेगा, Shram Suvidha sign up form for establishment representative owner. तो आपको यहाँ देखिए क्या क्या यहाँ पूछा गया है। First name, middle name, last name आपको भर लेना है, email id, mobile number और इस कैप्चा कोड को यहाँ भर लेना है और साइन अप पे आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपका registration हो जाएगा और आपको यूज़र आईडी और पासवर्ड मिलेगा जिससे आप लॉगिन कर सकते हैं।